Hi friends, welcome back to Education India. दोस्तों आज के इस वीडियो में लेकर आए हैं आपके लिए प्रधानमंत्री किसान कर्जमाफी। दोस्तों मोदी सरकार ने एक अहम घोषणा की है प्रत्येक किसान के लिए, और दोस्तों उन्होंने वादा किया है कि यदि हम लोकसभा चुनाव में आए, यानी लोकसभा चुनाव जीत कर सत्ता में आए, तो प्रत्येक किसान का कर्ज माफ किया जाएगा, और वो भी मात्र पांच दिनों में। अब दोस्तों बताएंगे आपको पूरे वादे की पूरी जानकारी, और दोस्तों आपको भी बताएंगे कि आपको ये कैसे लेना है, फायदा कब मिलेगा, आपको ये फायदा कैसे करना है आवेदन, पूरी जानकारी देंगे आपको प्रधानमंत्री किसान कर्जमाफी की। दोस्तों इसलिए ये वीडियो आप पूरा देखिए, लास्ट तक देखिए, ताकि आप भी समझ पाए कि ये है क्या जानकारी, हमको कैसे लाभ मिलेगा। दोस्तों ये देखिए वीडियो पूरा। और दोस्तों इसी के साथ यदि आप हमारे चैनल पर हैं नए और चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और दोस्तों पास ही में आ रहा घंटे के निशान उसे भी आप जरूर दबाइए, ताकि दोस्तों आपको जो भी हो लेटेस्ट जानकारी वह सबसे पहले देखने को मिल सके। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिए, ताकि दोस्तों आपके जो भी भाई बहन हो उसको भी यह जानकारी मिल सके। दोस्तों बढ़ते हैं अपन प्रधानमंत्री किसान कर्जमाफी की जो महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए, तो दोस्तों बताते हैं आपको पूरी जानकारी। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि एक फरवरी को मोदी सरकार का अंतरिम बजट देखने को मिला था, और दोस्तों उसमें एक बहुत ही बड़ी किसान सम्मान निधि की हमको राहत मिली थी। और दोस्तों उसी समय तो ये अंदाजा आ रहा था कि मोदी सरकार कोई बड़ी घोषणा और भी करेगी। और दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि घोषणा पत्र भी जारी किया गया था, लेकिन दोस्तों उसमें कई बड़ी ऐसी योजना थी, लेकिन कर्ज माफी वहां से गायब थी। अब दोस्तों जब कर्ज माफी नहीं देखने को मिली तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि राहुल गांधी आरोप लगा रहे थे पहले से ही कि प्रधानमंत्री मोदी जी जो है किसानों का कर्ज माफ नहीं करते और बड़ी-बड़ी जो नेता होते हैं, लोग होते हैं, उनके कर्ज माफ कर देते हैं, यानी दोस्तों अमीरों का कर्ज माफ करते हैं। दोस्तों जब ये बातें आने लगी तो मोदी सरकार पर बहुत ही बड़े-बड़े आरोप लगने लगे, और दोस्तों मोदी सरकार को झूठा और जुमलेबाजी कहा जाने लगा। दोस्तों उसके बाद में मोदी सरकार गंभीर हो गया और दोस्तों किसान कर्ज माफी को लेकर कई बैठकें भी करने लगा। अब दोस्तों जब बड़ी बड़ी बैठकें हुई और बड़े बड़े यहाँ पे देखने को मिले, कहीं यहाँ पे किसानों को लेकर जो है यहाँ पे घोषणाएं, ऐलान, और दोस्तों उसी में से एक ये भी बात आई सूत्रों के अनुसार कि अगली जो एक बहुत ही बड़ी बैठक होने जा रही है तकरीबन 25 अप्रैल को, उसमें एक अहम निर्णय लिया जाएगा मोदी सरकार के द्वारा। दोस्तों उसमें यह बताया गया है कि तीन अहम पॉइंट होने वाले हैं। इसमें प्रथम पॉइंट तो होगा युवाओं के लिए, द्वितीय पॉइंट होगा यहाँ पे कर्ज माफी को लेकर, और तृतीय पॉइंट आप सभी के लिए यानी आम आदमी के लिए स्कीम के तहत होगा। तो दोस्तों इस प्रकार से ये तीन पॉइंट होंगे और इन तीन पॉइंटों पर विस्तार विमर्श किया जाएगा। और दोस्तों सूत्रों ने यह बताया है कि कर्ज माफी अब की बार की जाएगी, यानी दोस्तों आपकी कर्ज माफी होगी। अब दोस्तों हम बताते हैं आपको कि किस प्रकार से होगी कर्ज माफी, कैसे वह कब होगी। दोस्तों उससे पहले हम जानते हैं जो विपक्षों की तरफ से बड़े बड़े बयान हैं उनको। तो दोस्तों चलिए दोस्तों जाने हम विपक्षों की तरफ से जो बड़े बयान आए हैं उनको। दोस्तों सबसे पहले तो हम एक बहुत ही बड़ा बयान लेकर आए हैं जो कि राहुल गांधी की तरफ से आया है। दोस्तों इसमें जो बात कही गई है वह मोदी जी के विरोध में ही है। अब क्या है बात मैं पूरी पूरी बता देता हूं आपको एक एक। दोस्तों यहाँ पे मोदी जी की तरफ से कहा गया है कि एक और खामी है मोदी जी की, वह है कि उन्हें कृषि क्षेत्र की समस्याओं की जानकारी नहीं है। दोस्तों इस प्रकार से राहुल गांधी ने ये एक अहम आरोप लगा दिया है, जैसे कि आपने मैंने बता दिया है कि कई आरोप राहुल गांधी की तरफ से और विपक्षों की तरफ से मोदी सरकार पर लग रहे हैं। और दोस्तों उन्होंने यह कहा है कि नरेंद्र मोदी जी को यह समझ नहीं आता है कि हिंदुस्तान की सबसे बड़ी ताकत जो है खेती है और आप उसे दरकिनार नहीं कर सकते। दोस्तों इस प्रकार से उन्होंने कहा कि आप सब फेल हैं यहाँ पे किसानों के मुद्दे को लेकर। अब दोस्तों इस प्रकार से ये मोदी सरकार पर एक गंभीर और बहुत ही बड़ा आरोप लगाया गया है, जो कि कहा जाए तो यहाँ पे मोदी सरकार को एक और गंभीर मुद्रा में डालता है कर्ज माफी को लेकर। और दोस्तों इसके अलावा भी कई बड़े बड़े यहाँ पे आरोप लगे हैं जो कि हम आपको एक एक करके बताते हैं। दोस्तों इसके बाद में उन्होंने कहा कि यहाँ पर जो दूसरा मुद्दा है प्रमुख भारत का वह खेती ही है। और दोस्तों उन्होंने कहा कि खेती और किसान संकट में है पर मोदी जी बेखबर है। यानी दोस्तों एक बहुत ही बड़ा मुद्दा जो है किसान है, लेकिन यहाँ पर किसान को इस आर्थिक संकट से नहीं बचाया जा रहा है। उन्होंने कहा कि इस जो है संकट से अभी भी मोदी जी बेखबर है कि किसान कौन सी स्थिति में है, किसानों की आर्थिक स्थिति को अभी भी समझ नहीं पा रहे हैं मोदी सरकार। इस प्रकार से मोदी सरकार पर एक संगीन और बड़ा गंभीर आरोप लगाया गया है। अब दोस्तों देखिए पूरी बात क्या है हम बता देते हैं आपको। दोस्तों किसानों को लेकर उन्होंने बात कही और उन्होंने कहा कि हमारा रिकॉर्ड आपको पता है, आपको मालूम भी है कि हमारा रिकॉर्ड कैसा है। उन्होंने कहा कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, पंजाब, कर्नाटक में हमने बहत्तर घंटे में किसान की कर्ज माफी हमने करके दिखाई है। और दोस्तों उन्होंने यह भी कहा कि आप जान लीजिए मोदी सरकार ने अभी तक भी आपके लिए सही तरह से कोई किसान कर्ज माफी को लेकर बात नहीं की है। उन्होंने हर वक्त हमको ही लेकर कोसा है कि कर्ज माफी से किसान का कुछ नहीं होने वाला। इस प्रकार से राहुल गांधी ने एक बहुत ही बड़ी अहम बात कही है। और दोस्तों इसके अलावा भी उन्होंने कहा कि यहाँ पर हमारी जो न्याय योजना है उसके तहत बिल्कुल फायदा मिलेगा। और दोस्तों इसके अलावा भी उन्होंने कहा कि यदि हम प्रधानमंत्री यानी कि सत्ता में आए तो हम प्रत्येक किसान के लिए एक बजट पेश करेंगे जिसमें आपके लिए कर्ज माफी जो है मिलेगी ही। दोस्तों इस प्रकार से राहुल गांधी ने यह बयान दिया है। अब दोस्तों एक और बड़े विपक्ष का यहाँ पे बयान देखने को मिला है जो कि कांग्रेस की तरफ से ही है, लेकिन वह नेता अलग है। अब दोस्तों कौन सा नेता है हम बताते हैं आपको, उस नेता का भी बड़ा बयान जो कि मोदी सरकार पर निकल के आया है।
दोस्तों, अगला जो बड़ा बयान देखने को मिला है, वह मध्य प्रदेश के सीएम कमलनाथ की तरफ़ से देखने को मिला है। दोस्तों, कमलनाथ ने अपनी पार्टी का जो है यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी बातें करके और अपनी पार्टी का विकास को लेकर कुछ अच्छे अच्छे घोषणाएँ करने की बात कही। और दोस्तों, उन्होंने तीखे तीखे तंज कसे बीजेपी पर। अब दोस्तों, वह तंज कसे गए किसान कर्ज माफ़ी को लेकर। अब बताते हैं आपको कि किस प्रकार से कमलनाथ ने यह बात कही कि किसान कर्ज माफ़ी मोदी सरकार कभी नहीं कर सकती, वह सिर्फ़ और सिर्फ़ जुमले कर सकती है। अब दोस्तों पूरी जानकारी देते हैं। दोस्तों पहली तो बात उन्होंने यह कही कि मैं आपका चौकीदार नहीं हूँ, मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ आपका सेवक हूँ। दोस्तों इस प्रकार से किसानों को संबोधित करते हुए उन्होंने बात कही और भाजपा यानी बीजेपी पर कटास करते हुए ये बात कही गई। उन्होंने कहा कि मैं आपके लिए हर वक्त रहूँगा, यानी आपकी सेवा में रहूँगा, मैं आपका सेवक हूँ। और दोस्तों उन्होंने इसके बारे में कुछ अपनी पार्टी की यानी जो है तरफदारी की, यानी पार्टी के बारे में बताया कि हमारी पार्टी कितनी ईमानदार है, हमारी पार्टी कैसी अच्छी है। उन्होंने कहा इसके बाद में कि किसानों की कर्ज माफ़ी को लेकर हमने जो है 50 लाख किसानों में से लगभग जो है 21 से 22 लाख किसानों का अब तक कर्ज माफ़ किए दिया है। और दोस्तों उसमें भी काफ़ी हद तक हम जो है अधिकतर हो चुके हैं, यानी मैं ये कम से कम बता रहा हूँ। इस प्रकार से कमलनाथ ने ये बात कही। और फिर दोस्तों अपनी जो अहम बात आती है कर्ज माफ़ी को लेकर, वह भी कह डाली, जो कि भाजपा के विरोध में कही। दोस्तों इसके बारे में जो बड़ी बात हुई वह हुई कि यहाँ पर हमारा जो भविष्य है, आपका जो भविष्य है, वह सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस के हाथों में है और किसानों, व्यापारी और छात्रों का भविष्य अब सुरक्षित यहाँ पे कांग्रेस के हाथों में ही रहेगा। दोस्तों इस प्रकार से एक बड़ा तंज कसा गया है कि आपके लिए मोदी सरकार निरर्थक है, मोदी सरकार कुछ नहीं कर सकती। उसमें दोस्तों इन्होंने ये भी कहा कि देश में किसानों के हित की सरकार बनाने के लिए कांग्रेस प्रत्याशी को आप जिताकर यहाँ से भेजिए और वहाँ से आप जो है यहाँ पे सीधा सीधा यदि यहाँ से आप कांग्रेस को वोट देंगे तो सीधा सीधा राहुल गांधी और कांग्रेस को ये वोट जाएगा। इस प्रकार से भी ये बातें कही गई। और फिर दोस्तों जो आम सभा है उसको संबोधित करते हुए यह भी कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी आने वाले हैं और मोदी जी जाने वाले हैं। और दोस्तों इसमें कई बड़े बड़े नेता शामिल रहे जिन्होंने भी अपनी अपनी बातें कही और वही भी बातें यही थी कि कर्ज माफी सही है, जो कि सिर्फ और सिर्फ मोदी सरकार नहीं कर सकती है, मोदी सरकार सिर्फ और सिर्फ जुमले कर सकती है। दोस्तों इस प्रकार से मध्य प्रदेश के कमलनाथ सीएम का जो है बड़ा बयान देखने को मिला है। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि आपकी जो कर्ज माफी है वो मोदी सरकार कैसे कब तक कर सकती है।
तो तो जैसा कि आपको हमने बता दिया कि आपको जल्द ही बहुत ही बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है और दोस्तों इसकी डेट भी फाइनल हो चुकी है, 24-25 अप्रैल को आपको एक बहुत ही बड़ा तोहफा मिलने जा रहा है प्रधानमंत्री किसान कर्जमाफी का। दोस्तों उस समय सभी नियम आ जाएंगे, सभी जो भी लागू होंगे नियम वगैरह वह सभी के सभी आ जाएंगे। यानी दोस्तों जिस प्रकार न्याय योजना के नियम आए थे उसी प्रकार आएंगे, लेकिन दोस्तों संभावित भी नियम आ चुके हैं कि किस प्रकार से नियम रह सकते हैं। दोस्तों ये बताया गया है कि आपकी बार जो छोटे किसान होंगे यानी कि आर्थिक दृष्टि से बहुत ज़्यादा गंभीर होंगे और गरीबी रेखा के नीचे वगैरह आते होंगे तो उनको तो फायदा मिलेगा ही। दोस्तों इसके अलावा उन्होंने यह बात कही कि जो भी निजी बैंकों से लोन लेता है उनको भी फायदा मिल जाएगा और उनका भी लोन माफ यानी कर्ज माफ ऋण माफ कर दिया जाएगा। यानी अच्छी बात है आप हर एक किसान के लिए कि यदि आप समर्थित नहीं होते हैं छोटे से यहाँ पे सरकारी बैंक से लोन लेने में और निजी बैंक या फिर कोई ऐसे जो गैर संस्था के स्रोत से लोन लेते हैं जहां पर सरकार लागू नहीं होती है तो उसका भी आपका कर्ज माफ किया जाएगा। और दोस्तों इसके लिए उन्होंने डाटा उपलब्ध कराना शुरू भी कर दिया है। दोस्तों अच्छी बात यह है आपके लिए कि हर एक प्रत्येक किसान के कर्ज माफी होगी जो कि गरीब रेखा के नीचे आता है और आर्थिक स्थिति से बहुत ज़्यादा गरीब है। दोस्तों इस प्रकार से आपकी कर्ज माफी की जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे है तो है संभावित नियम, लेकिन जो नियम है वह 25 अप्रैल और 24 अप्रैल को लागू कर दिए जाएंगे मोदी सरकार के द्वारा जब ये कर्ज माफी की घोषणा होगी। दोस्तों ये थी आज की सबसे बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी कर्ज माफी यानी किसान ऋण माफी जो कि प्रधानमंत्री मोदी जी कर सकते हैं आपके लिए, हर एक किसान के लिए संपूर्ण लाभ देंगे, सभी को फायदा देंगे और उनका पूरा का पूरा कर्ज माफ करेंगे। दोस्तों ये थी आज की सबसे बड़ी ताजा जानकारी जो कि आपके लिए लेकर आए हैं और दोस्तों बड़ी और महत्वपूर्ण जानकारी थी हर एक किसान के लिए। दोस्तों ये थी आज की ताजा अपडेट जो कि हमने बता दिए। अब दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों इस वीडियो को जितना हो सके शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों जितना आप शेयर करेंगे उतना ही आपको और हमको सपोर्ट मिलेगा और आपको प्यार भी मिलेगा। दोस्तों यदि आप यहाँ पर इस वीडियो को शेयर करते हो तो आपको बहुत ज़्यादा आशीर्वाद और धन्यवाद मिलेगा हमारा और सभी का जिसको आप इस वीडियो को शेयर करते हो। तो जल्दी से जल्दी इस वीडियो को शेयर कर डालिए। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पर है नए तो चैनल को भी आप अवश्य सब्सक्राइब कर डालिए ताकि दोस्तों आपको ऐसी अपडेट सबसे पहले और किसानों की हर जानकारी सबसे पहले देखने को मिल सके। दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।